सो, दोस्तों अभी इंडिया में रात को पौने दो के आसपास का समय हो रहा है और यहाँ पे इस वक्त लगभग सवा नौ बज रहा है और अभी अभी मेरे को न्यूज़ मिली है कि sony ने अपना नया कैमरा लॉन्च कर दिया है जो कि ZV सीरीज़ का कैमरा है और ये एक full frame camera है। इनफैक्ट sony का सबसे कॉम्पैक्ट full frame camera होने वाला है और ये स्पेसिफिकली content creators और व्लॉगर्स को दिमाग में रख के बनाया गया और इसमें इन लोगों ने कुछ बड़े ही यूनिक features डाले हैं जो कि सुन के आपको बहुत मज़ा आएगा। तो दोस्तों बिना समय की बर्बादी किए हुए वीडियो को हम शुरू करते हैं। इसका नाम है ZV-E1 और ये इनका एक full frame camera है और ZV सीरीज़ के सारे कैमरे अपने बहुत ही कॉम्पैक्ट रहे हैं। जितने भी पीछे जितने भी इनके कैमरे हुए हैं, इनका एक APS-C camera भी है और एक वन इंच सेंसर वाला कैमरा भी है। मैंने इन दोनों कैमरों का ही रिव्यू करा है, अगर आप चाहें तो मैं यहाँ लिंक डाल दूंगा, आप देख सकते हैं। बट ये इनका पहला ZV सीरीज़ का फर्स्ट full frame camera है। अगर आप इसको कंपेयर करना चाहें तो आप ये मान लीजिए कि जो sony का FX3 है full frame, जो इनका सिनेमा लाइन का कैमरा है, उसके थोड़े कपड़े वपड़े उतार दो, थोड़ा पतला कर दो, थोड़े से फीचर हटा दो, वो ये ZV-E1 है। तो इसमें जो सेंसर मिलेगा वो आपको एग्जैक्टली सेम FX3 और Sony A7S III में जो सेंसर है वो वाला मिलेगा कि आपको जो लो लाइट परफॉर्मेंस है और जो डायनेमिक रेंज है और जो कलर है वो एग्जैक्टली आपको सेम वैसे ही मिलने वाले हैं जैसे कि आपको FX3 या फिर A7S III में आपको देखने को मिलते हैं। बट फिर भी मैं आपको जो बेसिक स्पेक्स हैं वो एक बार दिखा देता हूँ, फिर हम बात करेंगे एक्साइटिंग features के बारे में। ये जो अपग्रेड आने वाला है, ये जो सॉफ्टवेयर अपडेट आएगा, ये कुछ रीजन में पेड होगा। अब मेरे को पता नहीं है कि इंडिया में वो इसको पेड लॉन्च करेंगे या फ्री लॉन्च करेंगे, बट ये एक नीचे छोटा सा डिस्क्लेमर लिखा हुआ है उनका कि ये कुछ रीजन में पेड होने वाला है, तो वो आगे जाके पता लगेगा हमको कि अपने यहाँ पे ये पेड होगा या फ्री होगा। दोस्तों इस पॉइंट पे हम आगे डिटेल में बात करेंगे कि ये 25 डिग्री सेल्सियस का क्या सीन होना होने वाला है, लेकिन अभी आप इस पॉइंट को अपने दिमाग में पार्क करके ज़रूर रखिएगा। अब बात करते हैं इसके यूनिक features की और साथ ही साथ हम आगे बात करेंगे कि इसमें कुछ वीकनेस जो मेरे को लगता है कि वो वीकनेस है आ, वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। तो चलिए चलते हैं यूनिक features की तरफ। ZV camera की जो सीरीज़ है उसके कुछ फ्लैगशिप फीचर है वो आपको सारे इस कैमरा में देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि डेप्थ ऑफ फील्ड का बटन। इन कैमरों में एक बटन होता है जिसको आप जैसे ही दबाएंगे तो वो पूरा बैकग्राउंड को ब्लर कर देता है आपके लेंस के हिसाब से, वो भी आपको इसमें मिलेगा। इसके अलावा एक प्रोडक्ट शोकेस का बटन होता है कि अगर आप उसको दबाएं तो आप जैसे ही कोई प्रोडक्ट स्क्रीन के सामने लेके आएंगे तो वो कैमरा आपके फेस से हटा के उस प्रोडक्ट पे फोकस कर लेता है, वो भी आपको मिलेगा। और साथ ही साथ ये आपका फ्लिप स्क्रीन है और टच स्क्रीन है। टच स्क्रीन से याद आया कि इसमें एक न्यू इम्प्लीमेंटेशन है कि इसमें नॉर्मली sony के जो टच स्क्रीन थे वो खाली फोकस ट्रैकिंग वगैरह के लिए काम करते थे या मेन्यू को चेंज, अब जो नए कैमरे आ रहे हैं उनमें आप मेन्यू भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन इस कैमरा में आप सेटिंग्स को भी चेंज कर सकते हैं। बोले तो जैसे कैनन और अपने कैनन कैमरा में अगर टच स्क्रीन की बात करें तो वहाँ पे शटर स्पीड आती है, आईएसओ आता है, वाइट बैलेंस आता है। आप अगर शटर स्पीड पे टच करें तो आप शटर स्पीड को फिंगर से ड्रैग करके चेंज कर सकते हैं, आईएसओ को चेंज कर सकते हैं, अपर्चर को चेंज कर सकते हैं। एग्जैक्टली सेम ये इस कैमरा में भी इन लोगों ने इम्प्लीमेंट कर दिया after a long long time. तो फाइनली अभी ये अपना एक regular proper touch screen camera की तरह ये काम करेगा। साथ ही साथ इसकी स्क्रीन में अगर आप स्वाइप लेफ्ट या फिर स्वाइप राइट करेंगे तो एक्स्ट्रा शॉर्टकट मेन्यू अपीयर हो जाएगा, जो आपको और भी सारी इन्फॉर्मेशन देगा और बहुत सारे फीचर्स आप इस तरीके से भी एक्सेस कर पाएंगे। इसमें पीछे कुछ sony के जो कैमरों के लॉन्च हुए हैं उसमें देखा गया है कि sony अपने जितने भी नए कैमरे हैं उन सब में एक एआई चिप लगा रहा है और ये कैमरा भी कोई मतलब पीछे नहीं रहा है इस मामले में। इसमें भी sony ने डेडिकेटेड एआई चिप लगाई है और जिसकी वजह से कुछ यूनिक टाइप के फीचर्स आपको इस कैमरे में देखने को मिलते हैं। अरे sony के सारे कैमरों में आपने सुना होगा कि क्लियर इमेज जूम होता है, जो कि क्या करता है कि आपके सेंसर पे हल्का सा क्रॉप करेगा और आपको किसी भी लेंस को आप 1.5 टाइम या 2 टाइम्स तक जूम कर सकते हैं और जो आपकी इमेज क्वालिटी होती है वो बिल्कुल ख़राब नहीं होती। वो ऐसा लगता है कि आपने मतलब बिल्कुल डिजिटल जूम यूज़ नहीं करा है बल्कि ऑप्टिकल जूम यूज़ किया है। बट उसका एक ड्रॉबैक होता था, उसका ड्रॉबैक ये होता था कि आप जैसे ही क्लियर इमेज जूम यूज़ करोगे आपकी वो फेस ट्रैकिंग और फोकस ट्रैकिंग खत्म हो जाती थी, मतलब फोकस बिल्कुल ही नीलबटे सन्नाटा हो जाता था। लेकिन इस न्यू एआई चिप होने की वजह से अब आपका जो क्लियर इमेज जूम है उसमें भी आपके सारे फोकसिंग सिस्टम, सारे फोकसिंग मोड काम करेंगे, आई ट्रैकिंग, फेस ट्रैकिंग सब कुछ काम करेगा। इसी चिप की मदद से जो इनका डेप्थ ऑफ फील्ड वाला जो फीचर है जो ZV कैमरों में होता है, जिसको हम बटन दबाते हैं और वो कैमरा अपने आप पीछे का बैकग्राउंड ब्लर कर देता है, उसमें भी थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हुआ है। पहले को कैमरे में क्या होता था कि सिंगल पर्सन को वो ट्रैक करता था और उसके हिसाब से बैकग्राउंड को ब्लर करता था। इस कैमरा में क्या है कि अगर आप अकेले बैठे हैं और सडनली आपके पीछे से कोई और आपको ज्वाइन कर लेगा तो कैमरा काफ़ी इंटेलिजेंट है और उस एआई चिप की मदद से वो कैलकुलेट करेगा कि उस बंदे को भी फ्रेम फोकस में लाने के लिए उसको कितना अपर्चर खोलना है या कितना अपर्चर बंद करना है। तो वो जैसी कोई आपका दूसरा सब्जेक्ट आता है फ्रेम में, कैमरा उसके हिसाब से ऑटोमेटिकली अपने अपर्चर बंद कर लेगा ताकि वो दूसरा सब्जेक्ट और आप दोनों एक साथ शार्प आओ और पीछे का बैकग्राउंड ब्लर रहे। और जैसे ही वो बंदा चला जाएगा, जैसे ही वो सब्जेक्ट चला जाएगा, आपका कैमरा वापस से आप पे फोकस करेगा और जितना भरसक बैकग्राउंड ब्लर हो सकता है आपके लेंस के हिसाब से उतना कर देगा। यही नहीं दोस्तों, इस चिप की वजह से इसकी जो ऑटो फोकसिंग कैपेबिलिटी है उसको भी बहुत ज़्यादा बूस्ट मिला है। आपने जो पीछे इनका कैमरा लॉन्च हुआ था A seven R mark five, उसके अंदर बहुत ही नए तरीके का ऑटो फोकस था और बहुत ही रिलायबल था। sony के सारे कैमरों में रिलायबल ऑटो फोकस होता है, लेकिन जो जो इनके नए कैमरे लॉन्च होते हैं वो एक्यूरेसी और सटीकता बढ़ती चली जाती है। अब इस कैमरे में एग्जैक्टली वही फोकस है, तो उस फोकस में वो फेस ही ट्रैक नहीं करता, वो आपके बॉडी पार्ट, हाथ, कंधे, टांगें, बैक, यू नो, हेड, सब कुछ ट्रैक करता है। उस, उसके अंदर पहले से ह्यूमन बॉडी का एक स्ट्रक्चर है और जैसे उसको वो मिलता है वो उसको ट्रैक करना शुरू कर देता है। तो अब आपको बहुत ही एक्यूरेट फोकस मिलेगा। और अगर हम आई और फेस ट्रैकिंग की बात करें दोस्तों, तो ये ह्यूमन के अलावा एनिमल्स, इंसेक्ट, ठीक है, और अगर नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट की बात करें तो एरोप्लेन, कार, ट्रेन, ये सब कुछ ट्रैक करता है। इसी चिप की वजह से इसमें एक नया ऑटो फ्रेमिंग कह लें या डायनेमिक फ्रेमिंग कह लें, एक नया मोड ऐड हो गया है और ये बहुत ही यूनिक है। ये आपको बहुत कम देखने को मिलेगा कैमरा में। मैं नहीं जानता किसी कैमरे में ये है, आईपैड में है उसके नेटिव उसमें, बट उसके अलावा और कहीं नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है दोस्तों कि हम लोगों को डर लगता है कि यार हम पता नहीं फ्रेम में हैं, अगर हम थोड़ा सा राइट जाएंगे लेफ्ट जाएंगे तो यार कैमरा तो सीधा ही देख रहा है और पीछे कोई है भी नहीं कि कैमरा को हमारे साथ साथ घुमा दे। उस फीचर को टैकल करने के लिए इन लोगों ने ये डायनेमिक फ्रेमिंग या ऑटो फ्रेमिंग डाल दिया है। ये भी इस एआई की वजह से ही फीचर आया है। इसमें आप अपने आप को डिफाइन करते हो और फिर कैमरा ऑटोमेटिकली सेंसर में क्रॉप करके आपके मूवमेंट को ट्रैक करता है और आप जब फाइनल आउटपुट देखोगे तो उसमें आपको ऐसा लगेगा कि लिटरली किसी इंसान ने बैठ के कैमरा को आपके साथ पैन या टिल्ट किया है और प्रॉपरली शूट किया है। कई बार हम गिम्बल पे साइड से अपने सब्जेक्ट को ट्रैक करते हैं कि सब्जेक्ट इस तरफ भाग रहा है और हम गिम्बल से उसके साथ लेके भाग रहे हैं। ऐसी सिचुएशन में उसको सेंटर में रखने में बहुत दिक्कत आती है क्योंकि हम लिटरली ऐसे भाग रहे होते हैं। उस केस में क्या है कि ये फीचर बहुत बढ़िया है कि इसमें आप डिफाइन कर दो कि ये मेरा सब्जेक्ट है और मेरे को इसको सेंटर में रखना है, तो कैमरा एआई की मदद से पूरी कैलकुलेशन करके उसकी बॉडी को प्रेडिक्ट करके मेक श्योर करेगा कि आपका subject throughout the shot centre में ही रहे, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। चूंकि ये कैमरा स्पेसिफिकली content creators और व्लॉगर्स के लिए बनाया गया है, इसमें इन लोगों ने एक सिनेमैटिक व्लॉग मोड डाला है। उस मोड में क्या है कि आपको अपनी वीडियो में बाय डिफ़ॉल्ट कैमरा के अंदर से ही आपकी वीडियो के ऊपर टॉप और बॉटम पे ब्लैक बार मिलेंगे। वो जो सिनेमैटिक बार नहीं होती है जो हम कई बार एडिटिंग में डालते हैं, वो आपके वीडियो में ऑलरेडी लग के आएगी। और दूसरी बात, इसी मोड में बहुत सारे आपको फिल्टर्स या लट्स मिलेंगे जो आप कैमरा में आपको इनबिल्ट मिलेंगे, वो आप लगा सकते हैं और आपको लुक बहुत ही सिनेमैटिक, लो कंट्रास्ट, ज़बरदस्त लुक आएगा और काफ़ी सारे ऑप्शन है और ये देखने में भी बेहतरीन लगते हैं। एडिटिंग में जिनका हाथ टाइट है या जो लोग एडिटिंग में ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करना चाहते बल्कि वो कंटेंट क्रिएट करना चाहते हैं, उनके लिए ये बहुत बढ़िया फीचर है कि यार आपका मतलब जो कंटेंट की क्वालिटी है वो भी सुपर हाई क्वालिटी की कंटेंट कैमरे से इनबिल्ट आपको मिल रही है, आपको कोई एडिटिंग में समय बर्बाद करने की जरूरत नहीं है, रेडी टू अपलोड। जैसा कि मैंने शुरुआत में बोला था कि ये कैमरा एफ एक्स थ्री का स्ट्रिप डाउन वर्जन है, तो इसमें बहुत सारे एफ एक्स थ्री वाले फीचर्स भी मिल जाएंगे, जैसे कि आप इसमें लट्स को इंपोर्ट कर सकते हैं। उनको दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। एक, आप उन लट को प्रीव्यू के लिए यूज़ करते हैं कि सपोज आप एस लॉग थ्री पे शूट कर रहे हैं और आप देखना चाहते हैं कि जब आप एडिटिंग के दौरान अपने उस लट को लगाएंगे तो कैसी इमेज आएगी।
या आप अपनी इमेज को उस लट के हिसाब से एक्सपोज करना चाहते हैं, तो एक तो वो तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि आप चाहते हैं कि बस लट लगी जाए, इनबिल्ट हो जाए उसमें और आपको एडिटिंग करनी नहीं है, मतलब कैमरा से ही लट लग के निकले, तो वो भी एक ऑप्शन है। असिस्ट टूल की बात करें तो नॉर्मली सिनेमा कैमरों में बहुत सारे असिस्ट टूल होते हैं और sony के कैमरों में इतने नहीं होते, बट हाँ इसमें आपको ज़ीब्रा वगैरह मिल जाएगा, फोकस पिकिंग मिल जाएगा और इसमें एक फोकस मैप जो आजकल इनके नए कैमरों में आया है, ए सेवन मार्क फोर में भी है वो वो भी आपको फोकस मैप मिलेगा, जिससे आपको बता देता है कि आपका मतलब कौन सा हिस्सा फोकस में है स्क्रीन के अंदर। इन लोगों ने इसमें एक डायनेमिक स्टेबलाइजेशन भी ऐड कर दिया है और ये सब कुछ उस एआई चिप की वजह से हो रहा है। नॉर्मली हमारा जो सेंसर शिफ्ट होता है वो तो बढ़िया काम करता है, उसके अलावा आप जब ई I S use करते हो तो कैमरे में जो थोड़ा सा क्रॉप आता है, अगर आप डायनेमिक स्टेबलाइजेशन यूज़ करोगे तो थोड़ा और ज़्यादा क्रॉप आएगा, मतलब सबसे ज़्यादा क्रॉप आपको डायनेमिक स्टेबलाइजेशन में मिलेगा। लेकिन इसमें आपको जो परफॉर्मेंस मिलेगी वो एकदम गिम्बल टाइप मिलेगी। मतलब मैं हमेशा बोलता हूँ अपने वीडियोस में कि पैनासोनिक का सबसे अच्छा स्टेबलाइजेशन है। अब ये जो sony का डायनेमिक स्टेबलाइजेशन है ये ऑलमोस्ट पैनासोनिक के बराबर या बल्कि थोड़ा सा बेटर लग रहा है। बाकी तो जब कैमरा कभी हाथ में आएगा तब पता लगेगा, लेकिन दूर से देखने में ऑलमोस्ट उतना ही लग रहा है। और बाकी सारे कैमरों की तरह इसमें भी बिल्ट इन टाइम लैप्स का ऑप्शन है, तो ये तो बताने की ज़रूरत नहीं थी, बट फिर भी बता दे रहा हूँ। कई बार हम अगर कोई प्रोडक्ट का रिव्यू करते हैं, आपने देखा होगा, या हम किसी से क्वेश्चन आंसर करते हैं तो हमारा कैमरा उस तरफ होता है और हमारा अगर शॉटगन माइक लगा होता है तो वो उसके ऊपर होता है, उसका माइक का मुंह भी उस तरफ होता है। तो ऐसे में अगर आप कुछ पूछते हो तो आपकी आवाज़ दब जाती है। उस सिनेरियो को दिमाग में रख के इन लोगों ने कुछ माइक का इनबिल्ट ऐसा सेटअप बनाया है कि बैकग्राउंड ऑडियो भी कैप्चर करेगा वो और सामने की ऑडियो भी कैप्चर करेगा। और इसमें एक ऑटो मोड भी है। ऑटो मोड में कैमरा उस एआई चिप की हेल्प लेगा और उससे वो साउंड सोर्स को आइडेंटिफाई करेगा और उसको जिधर से साउंड सोर्स आती हुई बेटर लगेगी वो उस वाले माइक को इनेबल कर देगा। और जहाँ पे हम माइक की बात कर रहे हैं तो इसमें जो इनका हॉट शू है वो भी आपका प्रॉपर वो आ, sony का जो क्या बोलते हैं, कौन सा वाला इंटरफेस होता है यार, इलेक्ट्रॉनिक स्मार्ट शू वाला इंटरफेस नहीं होता जिसमें sony के आप अपने माइक लगा सकते हो, जिनको बैटरी की ज़रूरत नहीं लेती लगती, वो हॉट शू से पावर लेती है। इसमें आपको एग्जैक्टली वही वाला इंटरफेस मिलेगा। तो जस्ट इन केस अगर आपको कैमरे के इनबिल्ट माइक यूज़ नहीं करने, आप कोई शॉटगन माइक लगाना चाहते हो और आपके पास बजट है sony के माइक लेने की, तो ये उसको सपोर्ट करता है। इस कैमरा में यूएसबी पावर डिलीवरी का ऑप्शन है, तो इसको आप पावर बैंक के साथ चार्ज कर सकते हैं, आप पावर यूएसबी पोर्ट के थ्रू भी चार्ज कर सकते हैं और ये चार्ज होते होते भी कैमरा ऑपरेट करता है। मतलब अगर आपका कैमरा चार्ज हो रहा है और आप चार्ज करते करते भी चाहते हैं कि आपका कैमरा शूट करे तो ये वो भी करता है। sony ने ए सेवन मार्क फोर जब लॉन्च किया था तो उसमें एक lens breathing compensation feature you, use किया था, मतलब डाला था, और वो काफ़ी फेमस हुआ था फिल्म मेकिंग में। इन लोगों ने वो सेम फीचर इसमें भी दिया है, जो कि एक अच्छी चीज़ है कि अगर आप कोई ऐसा लेंस यूज़ कर रहे हैं जिसमें फोकस ब्रीदिंग का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो इस फीचर को यूज़ करके वो उस प्रॉब्लम को बिल्कुल ही ख़त्म कर सकता है। आप इस पर्टिकुलर कैमरा को एक यूएसबी डिवाइस की तरह अपने स्मार्टफोन या अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और उस केस में आपका ये कैमरा एक वेब कैम की तरह काम करेगा जो आपके लिए हाई क्वालिटी ऑडियो और वीडियो कैप्चर कर, कर सकता है, जिसको आप लाइव स्ट्रीम के लिए यूज़ कर सकते हैं या फिर आप ऑनलाइन मीटिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं कुछ उन पॉइंट्स की जो इसमें मिसिंग है, मतलब वो नेगेटिव नहीं है लेकिन वो मिसिंग है और वो कुछ केस में कुछ लोगों के लिए नेगेटिव हो सकते हैं। जैसे कि सबसे पहला कि ईवीएफ का ना होना। इनफैक्ट जितने भी लोग ZV सीरीज़ को यूज़ करते हैं जानते हैं इस पूरी सीरीज़ में मेरे ख्याल से किसी भी कैमरे में ईवीएफ नहीं है। अगर मैं गलत हूँ तो प्लीज़ कमेंट करके मेरे को बताइएगा कि नहीं नहीं भाई उस वाले में ईवीएफ है। इसके अलावा जब मैं इस कैमरे के टेक्निकल स्पेसिफिकेशन पढ़ रहा था sony के ऑफिशियल पेज पे, तो वहाँ पे मेरी नज़र इस पे गई कि इस कैमरे का जो ऑपरेटिंग टेम्परेचर है वो उन लोगों ने लिखा है ज़ीरो से फोर्टी डिग्री, जो कि अगर मैं अपने इंडिया के हिसाब से बोलूं तो भाई ये बहुत कम है, क्योंकि हमारे यहाँ तो 40 डिग्री बहुत सुहावना माना जाता है। हमारे यहाँ तो असली खेल ही 44-45 के बाद शुरू होता है। और इसीलिए जब मैंने आपको शुरू में एक 25 डिग्री वाली बात बताई थी जिसमें लिखा था कि अगर आप फोर के सिक्सटी यूज़ करते हो तो आप 30 मिनट तक यूज़ करोगे, वो भी 25 डिग्री में, विच मीन्स कि अगर आप 25 से ज़्यादा ऊपर चले जाओगे, 40 चले जाओगे या 45 चले जाओगे, तो हो सकता है वो फोर के सिक्सटी आप शायद 30 मिनट ना यूज़ कर पाओ, हो सकता है 10 मिनट में ही कैमरा ओवर हीट हो जाए। और साथ ही साथ भाई एफ एक्स थ्री जो है उसके अंदर इनबिल्ट फ़ैन है, इसमें कोई इनबिल्ट फ़ैन नहीं है, इसमें कोई हीट डिसिपेट करने का कोई ऐसा ट्रीटमेंट भी इन लोगों ने कहीं मेंशन नहीं किया है कि इसको किया गया है। तो मेरे को लगता है कि इस कैमरे में हीटिंग प्रॉब्लम रहने वाली है। बाकी फिंगर्स क्रॉस जब लॉन्च होगा तब पता लगेगा। लेकिन दोस्तों एक चीज़ है, ये कैमरा जिस तरह के लोगों को टारगेट करके बनाया गया है वो लोग लॉन्ग शूटिंग नहीं करते। फॉर एग्जाम्पल अगर हम YouTubers की बात करें, content creators की बात करें, तो हम लोग कभी ऐसा नहीं करते कि हमने बटन दबा दिया और 20 मिनट तक हमारा कैमरा चल ही रहा है। हम लोग तो छोटे छोटे शॉट लेते हैं, एक मिनट का एक टेक ले लिया, दो मिनट का एक टेक ले लिया मैक्सिमम। इससे ज़्यादा तो मेरे को लगता नहीं है कि हमको कोई, हम लोग कोई ऐसा तो नहीं है कि हम शादियाँ खींचने जा रहे हैं। तो उस केस में हो सकता है ये कैमरा मैनेज कर ले, लेकिन हाँ अगर आप लॉन्ग टेक लेंगे इंडिया की गर्मी में तो मैं गारंटी दे सकता हूँ कि इस कैमरा में ओवर हीटिंग की प्रॉब्लम आएगी। और नेक्स्ट चीज़ दोस्तों ये है कि भाई ये content creators के लिए बना है, पूरा एफ एक्स थ्री वाला सेंसर है, सब कुछ है, टेन बिट शूट करता है, ऑल इंट्रा आपका है, लॉन्ग ऑफ है, 600 मेगाबिट तक की वीडियो आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन इसमें आप रॉ को आउटपुट नहीं कर सकते, मतलब इसमें रॉ वीडियो के आउटपुट का ऑप्शन नहीं है, विच इज़ फाइन यार। अगर वो सब कुछ इसमें दे देंगे तो फिर एफ एक्स थ्री कौन खरीदेगा, <laughs> राइट। सो दैट्स इट, ये कुछ मेरे को आपको अपडेट देना था इस कैमरा के बारे में। बाकी अगर आपको कोई सवाल हो तो मेरे को कमेंट करके बताइएगा, मैं कोशिश करूंगा कि आपके सवाल का रिप्लाई करूं जल्दी। और जल्दी मिलता हूं आपसे अगली वीडियो लेके, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। I will see you soon, bye bye, good night.